हेलो स्टूडेंट्स, आज हम B Sc first year organic chemistry की सेकेंड यूनिट जो स्टीरियो आइसोमेरिज्म या त्रिविम समावयवता है उसका सेवेंथ पार्ट डिस्कस करने जा रहे हैं, जिसमें कुछ remaining part of geometrical isomerism, ज्यामितीय समावयवता का कुछ पार्ट और third type of stereo isomerism जो कि कन्फर्मेशनल आइसोमेरिज्म या संरूपणी समावयवता क्या और कैसे होती है इसके बारे में डिस्कस करेंगे। ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म में कल हमने लास्ट पार्ट में जो नॉमेनक्लेचर पार्ट है जिसमें सिस एंड ट्रांस, समपक्ष और विपक्ष, ई एंड जेड और उसमें सिन और एंटी नॉमेनक्लेचर किस तरह से किया जाता है वो पार्ट हमने डिस्कस किया था। अब जो ज्योमेट्रिकल आइसोमर्स होते हैं उनके जो ऑप्टिकल प्रॉपर्टीज और कुछ केमिकल प्रॉपर्टीज जो है वो डिफरेंट होती हैं। तो अब हम डिस्कस करेंगे methods of determination of configuration of geometrical isomerism. Geometrical isomers का कॉन्फ़िगरेशन जो है वो किस प्रकार से ज्ञात किया जा सकता है वो हम इसमें डिस्कस करेंगे। तो उसमें पहला है मेथड ऑफ साइक्लाइजेशन, चक्रीकरण की विधि जो है वो हम डिस्कस करेंगे। तो उसमें एक कंपाउंड होता है two butene one four dioic acid, जिसको हम इस तरह से लिख सकते हैं। ये है two butene one four dioic अम्ल, जिसमें चार कार्बन की चेन है और कार्बन नंबर टू पर डबल बॉन्ड है और वन और फोर पर कार्बोक्सिलिक एसिड ग्रुप है। अब इसमें कार्बन कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड है, एच और सी ओ एच डिफरेंट है, एच और सी ओ एच डिफरेंट है, तो ये ज्यामितीय समावयवता दर्शाएगा। अब इसमें समपक्ष और विपक्ष दो रूप होंगे। जो समपक्ष रूप होता है वो मैलेइक अम्ल कहलाता है और जो विपक्ष रूप होता है वो फ्यूमेरिक अम्ल कहलाता है। ये है समपक्ष रूप और ये है विपक्ष रूप। अब इन दोनों जो समपक्ष और विपक्ष रूप हैं इनको यदि गर्म किया जाए तो गर्म करने पर जो समपक्ष रूप होता है उसमें सी ओ ओ एच ग्रुप आपस में काफी समीप हैं, तो उनके जो सी ओ एच ग्रुप है उसमें इंटरेक्शन होगा, एक का एच और दूसरे का ओ एच, इसमें ये वाटर के रूप में निकल जाएगा गर्म करने पर, और इस तरह से मैलेइक एनहाइड्राइड में वो परिवर्तित हो जाएगा और इस तरह का साइक्लिक एनहाइड्राइड जो मैलेइक एनहाइड्राइड कहलाता है वो बनेगा। तो ये समपक्ष रूप इस प्रकार का चक्रीय उत्पाद देता है क्योंकि उसमें जो दो सी ओ एच ग्रुप हैं वो आपस में अपेक्षाकृत समीप हैं। पर जो विपक्ष रूप है, ट्रांसफॉर्म है, वो ट्रांसफॉर्म जो होता है उसमें सी ओ एच ग्रुप जो है उनके बीच में डिस्टेंस अपेक्षाकृत ज्यादा है, तो इनको गर्म करने पर डायरेक्ट जो है वो चक्रीकरण नहीं होगा। पहले ये गर्म करने पर जो ट्रांसफॉर्म है वो सिस फॉर्म में कन्वर्ट होगा और वो सिस फॉर्म जो है वो फिर आगे मैलेइक एनहाइड्राइड में कन्वर्ट होगा। तो यदि सिंपल तो थोड़ी देर तक गर्म करने पर चक्रीय उत्पाद बनता है तो इसका मतलब वो समपक्ष रूप है, और यदि नहीं बनता है, आसानी से ज्यादा गर्म करने पर बनता है, इसका मतलब वो विपक्ष रूप हो गया। So this method is based on the principle that the intermolecular reaction occur easily when the reacting groups are close together. जो reacting group carboxylic acid group है इसमें close है तो इसमें, eh, intermolecular reaction होगी। For example, among two acid, maleic acid and fumaric acid, only former gives anhydride, that is maleic acid gives anhydride on gentle heating. So in maleic acid the two reactive groups are close together and hence it is the cis, that is fumaric acid, uh, and the fumaric acid is trans. तो जो cis form है वो easily anhydride दे करके और cyclic product बनाता है। तो यदि इजीली साइक्लाइजेशन होता है तो वो सिस फॉर्म है यानी कि मैलिक एसिड है, और इजीली नहीं होता है तो वो ट्रांस फॉर्म है यानी कि वो फ्यूमेरिक एसिड है। Now, physical properties often be used for establishing the configuration of various physical properties which help in determining configuration. कुछ भौतिक गुण जो हैं वो सामान्यतया इन कॉन्फ़िगरेशन के लिए काम में आते हैं, जिसमें dipole moment, melting point, boiling point, solubility, refractive index इत्यादि इत्यादि हैं। जो द्विध्रुव आघूर्ण या डायपोल मोमेंट क्या होता है? पोलर मॉलिक्यूल में डायपोल मोमेंट जो है it is the product of charge and distance between the charges. जो ध्रुवीय अणु में जो अणुओं पर जो आवेश होता है और आवेशों के बीच की दूरी का गुणनफल होता है उसको हम द्विध्रुव आघूर्ण या डायपोल मोमेंट के नाम से जानते हैं। Now this dipole moment is variable for cis and trans isomer. Cis रूप और ट्रांस रूप का जो डायपोल मोमेंट द्विध्रुव आघूर्ण जो है वो अलग-अलग होता है। Sometimes higher for trans and that at times for cis. कुछ में, अ, सिस फॉर्म में डायपोल मोमेंट ज्यादा होता है, कुछ में ट्रांस फॉर्म में ज्यादा होता है। परंतु सपोज कोई A B C, uh, double bond C A B, यानी कि स-, दोनों जो डबल बॉन्डेड कार्बन है उस पर सेम ग्रुप, यहाँ पर भी ए और बी है, यहाँ पर भी ए और बी है, इस तरह का कंपाउंड है। Has a strong bond moment, अ, इसमें सी ए जो बॉन्ड मोमेंट है वो स्ट्रांग है और सी बी बॉन्ड मोमेंट जो है वो वीक है। सी बी हैज not, या उसमें जो है वो डायपोल मोमेंट शो नहीं करता है। The cis isomer should have a considerable overall dipole moment. इसमें समपक्ष रूप का जो, अ, डायपोल मोमेंट है वो अपेक्षाकृत अधिक होगा। जैसे ये है वन टू डाइक्लोरोएथीन का एग्जाम्पल, तो ये सिस फॉर्म है, इसमें carbon chlorine bond highly polar है, carbon hydrogen bond almost non polar है। तो इसका जो ये समपक्ष रूप है या ब्रोमीन जुड़ा हुआ है तो इस केस में भी, तो इसका जो समपक्ष रूप है उसके द्विध्रुव आघूर्ण का मान अपेक्षाकृत बहुत ज्यादा होगा। Whereas the moment of the corresponding trans isomer are zero और very low, uh, value of dipole moment. Suppose ये ट्रांस आइसोमर में क्या होगा, एच H C L, यहाँ सी एल ऊपर है, यहाँ सी एल नीचे है, तो एक में इधर ऊपर की तरफ है, एक में इधर नीचे की तरफ है, तो ओवरऑल ये एक दूसरे को कैंसिल आउट कर देंगे, तो इसका जो डायपोल मोमेंट है ट्रांसफॉर्म का वो रिलेटिवली कम होगा। तो इस तरह के कंपाउंड्स में जब ये ए बी ए बी दो तरह के ग्रुप है, तो इस केस में सिस फॉर्म जो है वो ज्यादा डायपोल मोमेंट शो करेगा, ट्रांसफॉर्म रिलेटिवली कम शो करेगा। Now melting point, boiling point, density, refractive index वगैरह भी है। Trans isomer has greater symmetry, जो विपक्ष रूप होता है उसमें अणु में सममितता ज्यादा होती है, और सममितता ज्यादा होने के कारण उसका जो गलनांक क्वथनांक का मान है वो समपक्ष रूप की अपेक्षा अधिक होता है। Trans isomer has greater symmetry than the cis, therefore trans has higher melting point. जो विपक्ष रूप होता है उसमें अणु में सममितता अधिक होने के कारण उसका जो गलनांक क्वथनांक है वो समपक्ष रूप की अपेक्षा अधिक होता है। उदाहरण के तौर पर फिर हम मैलिक अम्ल और फ्यूमेरिक अम्ल लें तो मैलिक अम्ल जो है, जो समपक्ष रूप है उसका जो गलनांक होता है वो 130 डिग्री होता है, जबकि फ्यूमेरिक अम्ल जो है उसका बहुत अधिक होता है। तो हमेशा ट्रांसफॉर्म का जो गलनांक क्वथनांक है वो सिस फॉर्म के कंपैरेटिवली ज्यादा होता है। तो इस तरह से मेल्टिंग पॉइंट, बॉइलिंग पॉइंट या डायपोल मोमेंट या साइक्लाइजेशन क्रिया के द्वारा हम वो जो समावयव है वो सिस रूप में है या संपर्क ट्रांसफॉर्म में है वो हम पता लगा सकते हैं। तो ये सारा कुछ है ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म या ज्यामितीय समावयवता के बारे में। अब हम नेक्स्ट लेते हैं संरूपणी समावयवता या कन्फर्मेशनल आइसोमेरिज्म। संरूपणी समावयवता या कंफर्मेशन आइसोमेरिज्म क्या है? देखिए, ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म के लिए क्या कंडीशन थी? जब अणु में असममितता होती है, एसिमेट्री होती है, तो due to presence of asymmetry compound shows optical isomerism. Geometrical isomerism के लिए कंडीशन क्या थी? Restriction of rotation in the molecule. उसमें अणु में घूर्णन में प्रतिबंध के कारण से ज्यामितीय समावयवता होती है, जो कि साधारणतया द्विबंध किन्हीं दो परमाणुओं के बीच, कार, कार्बन कार्बन के बीच में या कार्बन नाइट्रोजन के बीच में या नाइट्रोजन नाइट्रोजन के बीच में होता है तब होती है। और अपवाद स्वरूप इसमें कुछ साइक्लिक कंपाउंड्स में भी क्योंकि घूर्णन में प्रतिबंध होता है तो साइक्लोप्रोपेन और साइक्लोब्यूटेन के कुछ डेरिवेटिव्स क्योंकि उनमें घूर्णन में प्रतिबंध होता है तो वो भी ज्यामितीय समावयवता दर्शाते हैं। तो ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म के लिए कंडीशन क्या है? Restriction of rotation in the molecule, घूर्णन में प्रतिबंध होना चाहिए। अब कंफर्मेशनल आइसोमेरिज्म कब होती है?
जब कोई मॉलिक्यूल में किसी दो परमाणु के बीच में एकल बंध हो और एकल बंध के मध्य उसको घूर्णित किया जा सके, जैसे कार्बन कार्बन के मध्य एकल बंध है, तो हम इस कार्बन कार्बन एकल बंध के अराउंड मॉलिक्यूल को रोटेट कर सकते हैं, घूर्णित कर सकते हैं। तो उसके घूर्णन से जो अलग-अलग रूप प्राप्त होते हैं वो रूप कन्फर्मर्स कहलाते हैं। और इस प्रकार की ये जो समावयवता है ये कन्फर्मेशनल आइसोमेरिज्म या संरूपणी समावयवता कहलाती है। तो डेफिनेशन क्या है? The molecule which are capable of forming isomers by rotation about a single bond between carbon and carbon are termed as flexible molecule, and the isomers which differ only by rotation about one or more single bond are called as rotational isomers or conformational isomers or conformations. तो जब अणु में एकल बंध के मध्य उसका घूर्णन संभव हो तो उसके घूर्णन से जो अलग-अलग रूप प्राप्त होते हैं उन रूप को हम संरूपण कहते हैं और ये प्रक्रिया संरूपणी समावयवता कहलाती है। ये कुछ और इसमें डेफिनेशंस हैं। The different spatial arrangement of the atoms obtained by the rotating the mo-, compound or molecule through any single bond are called conformations. The difference spatial arrangement, अ, ये यानी कि जो अंतरिक्ष में जो व्यवस्था है वो स्पेशियल अरेंजमेंट कहलाती है of the atoms in a molecule which can be readily converted into one another by rotation around single bond are called conformation. अ, जिनको हम ये जो कन्फर्मर्स होते हैं वो इन कन्फर्मर्स को हम एक दूसरे में रेडिली इंटर कन्वर्ट, आसानी से एक दूसरे में अंतर पर-, परिवर्तित कर सकते हैं simply by rotating the molecule. जो ज्योमेट्रिकल ऑप्टिकल आइसोमर्स में उनको एक दूसरे में हम आसानी से परिवर्तित नहीं कर सकते हैं क्योंकि उनमें ऊर्जा का अंतर जो है वो बहुत ज्यादा होता है। परंतु यहाँ पर हम जो डिफरेंट कन्फर्मर्स हैं उनको simply by rotating around single bond एक दूसरे में अंतर परिवर्तित कर सकते हैं। तो ये कुछ और डेफिनेशन है कन्फर्मर्स की और कन्फर्मेशनल आइसोमेरिज्म की। अब कॉन्फ़िगरेशन और कंफर्मेशन, कॉन्फ़िगरेशन यानी कि संरचना और कंफर्मेशन यानी कि स्वरूपण, दोनों में क्या फर्क होता है? कॉन्फ़िगरेशन का, अ, इसमें जो फर्स्ट पॉइंट दे रखा है, the spatial three dimensional arrangement of atoms and group of atoms around the asymmetric carbon are called as configuration. अ, जो, अ, असममित कार्बन है उस असममित कार्बन से जो चार डिफरेंट एटम्स और ग्रुप ऑफ एटम्स अंतरिक्ष में किस प्रकार से व्यवस्थित हैं, उस अंतरिक्ष में या थ्री डायमेंशनल स्पेस में जो अरेंजमेंट है उसको हम कॉन्फ़िगरेशन के नाम से जानते हैं।
और कंफॉर्मेशन क्या होता है? The difference spatial arrangement of the atoms obtained by rotating the compound through any single bond are known as conformers और कंफॉर्मेशंस। जो अलग-अलग अंतरिक्ष में परमाणु की व्यवस्था जो कि simply by carbon carbon rotation के द्वारा प्राप्त होती है, उन्हें हम कंफॉर्मेशंस या कंफॉर्मर्स कहते हैं। Configurations can be change only by breaking and making a bond. यदि एक कॉन्फ़िगरेशन को दूसरे कॉन्फ़िगरेशन में कन्वर्ट करना है तो वो आसानी से नहीं होता है, उसके लिए कोई ना कोई बंध को टूटना होगा और उसके टूटने के बाद कोई नया बंध बनेगा तभी उसमें परिवर्तन हो सकता है। तो यानी कि सपोज हमें सिस को ट्रांस में कन्वर्ट करना है तो सिंपल कन्वर्जन पॉसिबल नहीं है, उसके लिए किसी न किसी बंध को टूटना होगा, या आर को एस में या एस को आर में कन्वर्ट करना होगा तो भी ऐसा ही होगा। जबकि कन्फॉर्मेशंस में क्या होता है, conformations of a molecule are easily change by rotating around single bond. Conformers जो है वो आसानी से एक दूसरे में परिवर्तित हो सकते हैं simply by rotating particular single bond, उसके लिए कोई बंध टूटना आवश्यक नहीं होता है। तीसरा है configurations of isomers has independent existence, hence it can be separated. जो कॉन्फ़िगरेशन होता है उन सभी कॉन्फ़िगरेशंस का, उनके समावयवों का स्वतंत्र अस्तित्व होता है, इंडिपेंडेंट एग्जिस्टेंस होता है, और इस कारण से हम इन दो समावयवों को या कॉन्फ़िगरेशंस को सेपरेट कर सकते हैं, यानी कि सिस और ट्रांस को, आर और एस को सेपरेट किया जा सकता है, पृथक किया जा सकता है। जबकि conformations of isomers has no independent existence, जो अलग-अलग कन्फॉर्मर्स होते हैं उनका स्वतंत्र अस्तित्व नहीं होता है, वो लगातार एक दूसरे में परिवर्तित होते रहते हैं, and it is easily interconverted and hence can not be separated. इस कारण से हम इन कन्फॉर्मर्स को अलग-अलग रूप से पृथक या सेपरेट नहीं कर सकते हैं। चौथा है the energy difference between two configurational isomers is large. जो दो कॉन्फ़िगरेशनल आइसोमर्स होते हैं, चाहे वो ई एंड जेड है, चाहे वो सिस एंड ट्रांस है, चाहे वो आर एंड एस है, उनके बीच में ऊर्जा का अंतर काफी अधिक होता है। जबकि कन्फॉर्मर्स के बीच में जो एनर्जी डिफरेंस होता है वो अपेक्षाकृत बहुत ही कम होता है। जो डिफरेंट कन्फॉर्मर्स अभी हम डिस्कस करेंगे, चाहे वो एथेन के हैं, चाहे वो प्रोपेन के हैं, चाहे वो ब्यूटेन के हैं, उनमें जो अलग-अलग कन्फॉर्मर्स या संरूपण होते हैं उनके बीच में ऊर्जा का अंतर बहुत ही कम होता है। अब इसमें एग्जाम्पल दे रखा है, ये लैक्टिक एसिड डी और एल लैक्टिक एसिड जो है वो अलग-अलग कॉन्फ़िगरेशंस हैं, जबकि जो एक्लिप्स और स्टेगर्ड फॉर्म है, अ, ये जो एक्लिप्स और स्टेगर्ड फॉर्म है, ये एक्लिप्स और स्टेगर्ड फॉर्म कन्फॉर्मर्स के अंतर्गत आती हैं। अ, इसको ग्रसित रूप, एक्लिप्स को ग्रसित रूप कहा जाता है और स्टेगर्ड को संतरित रूप। ये है ग्रसित रूप और ये है संतरित रूप।
Eclipse and staggered form, ये जो अलग-अलग दो कन्फॉर्मर्स हैं, ये conformers simply by rotating around carbon carbon single bond ही प्राप्त होते हैं। तो ये अंतर है कॉन्फ़िगरेशन में और कंफर्मेशन। अब हम लेते हैं conformational isomerism in ethane. Ethane में संरूपणी समावयवता। एथेन क्या होता है? C H three single bond C H three. अब इस एथेन में कार्बन कार्बन के मध्य एकल बंध है, तो कार्बन कार्बन के मध्य एकल बंध होने के कारण इसमें कार्बन कार्बन के मध्य मुक्त घूर्णन संभव है। It can be rotated around carbon carbon single bond. और इस मुक्त घूर्णन के कारण से परमाणुओं की विभिन्न व्यवस्थाएँ जो अंतरिक्ष में है वो संभव होंगी। और इन विभिन्न जो व्यवस्थाएँ होती हैं इनको हम संरूपण या कन्फॉर्मर्स के नाम से जानते हैं। और इसमें जो दो मुख्य संरूपण होते हैं वो इक्लिप्स फॉर्म और स्टेगर्ड फॉर्म, जो अभी हमने नाम दिया था, जो ग्रसित और संतरित कहलाते हैं। तो ये इक्लिप्स या ग्रसित रूप है, ये सांतरित या स्टेगर्ड फॉर्म है। So when an ethane molecule rotates about its carbon-carbon single bond, two extreme conformations can, uh, be resulted. The staggered and eclipse conformation. जो दो मुख्य रूप हैं वो eclipse और staggered हैं। Here we will use Newman projection to discuss the conformation. इसमें न्यूमन प्रक्षेप सूत्र के द्वारा हमने ये, अ, प्रदर्शित किया है। न्यूमन प्रक्षेप सूत्र में इस तरह से ये जो गोला है वो कार्बन की बॉल के लिए है और जो लाइंस है वो बॉन्ड को शो कर रही है जिससे हाइड्रोजन जुड़ा हुआ है। अब इसमें ये स्टेगर्ड फॉर्म है जिसमें हाइड्रोजन हाइड्रोजन के बीच में दूरी अपेक्षाकृत ज्यादा है, और ये ग्रसित रूप है जिसमें हाइड्रोजन हाइड्रोजन के बीच में दूरी जो है बहुत कम है। इसमें और बहुत स्पष्ट रूप से ये न्यूमन प्रोजेक्शन फॉर्मूला जो है एथेन का दर्शाया गया है। इसमें पहले वाला जो कार्बन है उसके हाइड्रोजन के ठीक पीछे दूसरे वाला जो कार्बन है उसका हाइड्रोजन है। इसी तरह से इसमें भी बिल्कुल पीछे की तरफ है, इसमें भी बिल्कुल पीछे की तरफ है। तो यहाँ पर जो हाइड्रोजन हाइड्रोजन है उनके बीच में दूरी अपेक्षाकृत कम है। तो इन हाइड्रोजन परमाणुओं के बीच में दूरी कम होने के कारण इस रूप में प्रतिकर्षण बलों का रिपल्सिव फोर्सेस की वैल्यू जो है वो ज्यादा होगी, और रिपल्सिव फोर्सेस की वैल्यू ज्यादा होने के कारण इस केस में जो एनर्जी इसकी होगी, ऊर्जा जो होगी वो अपेक्षाकृत ज्यादा होगी, और ऊर्जा ज्यादा होने के कारण इसका स्थायित्व जो है वो अपेक्षाकृत कम होगा। तो this will be the least stable form. कौन सा? इक्लिप्स फॉर्म या ग्रसित रूप है ये।
अब हम इसका 60 डिग्री रोटेशन करें, 60 degree rotation about carbon carbon single bond, यानी कि इसको हम 60 डिग्री रोटेट कर रहे हैं तो ये जो हाइड्रोजन है ये 60 डिग्री रोटेट करने पर यहाँ पर आ जाएगा, ये वाला जो हाइड्रोजन है ये 60 डिग्री रोटेट करने पर यहाँ पर आ जाएगा, और ये वाला जो हाइड्रोजन है आगे वाले कार्बन का वो 60 डिग्री रोटेट करने पर यहाँ पर आ जाएगा। तो अब इस वाले रूप में देखें तो इन हाइड्रोजन हाइड्रोजन के बीच में जो दूरियाँ हैं वो अपेक्षाकृत सबसे ज्यादा बढ़ गई है, सबसे ज्यादा है। तो अब क्योंकि हाइड्रोजन हाइड्रोजन के बीच में दूरी काफी ज्यादा है तो इसमें रिपल्सिव फोर्सेस या इंटरेक्शन जो एटम्स के बीच में होगा वो सबसे कम होगा। तो इंटरेक्शन सबसे कम होने के कारण इसकी ऊर्जा या एनर्जी सबसे कम होगी, और ऊर्जा या एनर्जी सबसे कम होने के कारण this will be the most stable form, सबसे अधिक स्थायी रूप होगा। तो एक्लिप्स फॉर्म जो है इसकी ऊर्जा सबसे ज्यादा होती है, इसलिए इसका स्थायित्व सबसे कम होता है, और जो, अ, सांतरित रूप है या स्टैगर्ड फॉर्म है इसकी ऊर्जा सबसे कम होती है, इसलिए ये सबसे ज्यादा स्टेबल होता है। तो ये न्यूमन प्रोजेक्शन है। इसी को सॉ हॉर्स ड्राइंग के रूप में यदि हम प्रदर्शित करें, ये यहाँ पर कार्बन कार्बन के बीच में सिंगल बॉन्ड है, इससे तीन हाइड्रोजन यहाँ पर जुड़े हुए हैं, तीन हाइड्रोजन यहाँ पर जुड़े हुए हैं, ये इधर इसके ठीक पीछे की तरफ है, तो ये जो है ये तो एक्लिप्स फॉर्म का है और ये सॉ हॉर्स ड्राइंग जो है वो स्टैगर्ड फॉर्म की है। तो सामान्यतया हम, अ, जो कन्फॉर्मेशनल आइसोमेरिज्म है उसमें न्यूमन प्रक्षेप सूत्र जो है वो काम में लेते हैं। अब इसमें पॉइंट आता है, why is the eclipse conformation higher in energy than the staggered conformation. Eclipse जो रूप होता है उस एक्लिप्स रूप की ऊर्जा जो है वो स्टैगर्ड रूप की ऊर्जा से ज्यादा क्यों होती है, उसका क्या कारण है, वो अब हमें यहाँ पर दर्शाना है। जैसा ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं, there is some steric repulsion between the hydrogen atom in the eclipse conformation that is reduced in the staggered conformation. उसमें स्टेरिक रिपल्शन जो है, अ, एक्लिप्स फॉर्म में हाइड्रोजन एटम्स के बीच में वो सबसे ज्यादा होता है। क्यों? क्योंकि उसमें हाइड्रोजन परमाणुओं के बीच में जो दूरी होती है वो अपेक्षाकृत सबसे कम होती है। Now in eclipse conformation, the electron cloud of carbon hydrogen bonds are most nearer and their repulsion increases. जो एक्लिप्स फॉर्म होता है, ग्रसित रूप होता है, उसमें जो कार्बन हाइड्रोजन का इलेक्ट्रॉन क्लाउड होता है वो काफी समीप होता है और समीप होने के कारण उनमें रिपल्शन या प्रतिकर्षण बलों का मान जो है अपेक्षाकृत अधिक होता है। These repulsive forces create torsional strain in the molecule. ये जो प्रतिकर्षण बल है, रिपल्सिव फोर्सेस हैं, ये टॉर्शनल स्ट्रेन या उसमें स्ट्रेन या विकृति जो है मॉलिक्यूल में ले आते हैं। The more strain the more will be the internal energy of the conformer. जितना ज्यादा स्ट्रेन होगा, तनाव होगा, उतनी ज्यादा उसकी ऊर्जा होगी और ऊर्जा ज्यादा होगी यानी कि उसका स्थायित्व जो है वो उतना ही कम होगा। तो ये है एथेन के दो मुख्य कन्फर्मर्स। अब उसमें एनर्जी डायग्राम हम देखें, हम जीरो डिग्री, ये जो जीरो डिग्री है ये इक्लिप्स फॉर्म से स्टार्ट करें, 60 डिग्री एंगल से रोटेट करते हैं तो ये हाइड्रोजन यहाँ पर बीच में आ गया, ये हाइड्रोजन यहाँ पर बीच में आ गया, ये हाइड्रोजन यहाँ पर बीच में आ गया, तो इस तरह से ये स्टेगर्ड फॉर्म प्राप्त हो जाता है। इस इक्लिप्स फॉर्म की ऊर्जा सबसे ज्यादा है पोटेंशियल एनर्जी डायग्राम में, और ये स्टेगर्ड फॉर्म की ऊर्जा जो है वो सबसे कम है। अब हम इसको फिर 60 डिग्री एंगल से रोटेट करें, 60 से 120 डिग्री, तो ये हाइड्रोजन यहाँ पर आ जाएगा, ये हाइड्रोजन यहाँ पर आ जाएगा, ये हाइड्रोजन यहाँ पर आ जाएगा, यानी कि वापस इक्लिप्स रूप प्राप्त हो जाएगा। फिर 60 डिग्री एंगल रोटेट करें तो ये हाइड्रोजन यहाँ पर बीच में, ये हाइड्रोजन यहाँ पर बीच में और ये हाइड्रोजन यहाँ पर बीच में आ जाएगा, यानी कि वापस स्टेगर्ड फॉर्म आ जाएगा। तो हर 60 डिग्री एंगल पर इक्लिप्स, स्टेगर्ड, इक्लिप्स, स्टेगर्ड, हर 60 डिग्री एंगल पर अलग-अलग कन्फॉर्मर प्राप्त होते जाएँगे और उनमें इक्लिप्स फॉर्म की ऊर्जा अपेक्षाकृत सबसे ज्यादा होगी और स्टेगर्ड फॉर्म की ऊर्जा सबसे कम होगी। और इक्लिप्स और स्टेगर्ड के बीच में कई सारे रूप होंगे, वो जितने भी रूप होते हैं वो स्क्यू रूप के नाम से जाने जाते हैं, they are known as skew form, और उनकी ऊर्जा इक्लिप्स और स्टेगर्ड के बीच में होती है, यानी कि उन स्क्यू रूप की ऊर्जा इक्लिप्स से तो कम होगी पर स्टेगर्ड से ज्यादा होगी। तो ये है एथेन मॉलिक्यूल में किस प्रकार से संरूपणी समावयवता पाई जाती है। अब हम इसके अगले पार्ट में नॉर्मल ब्यूटेन में किस तरह से संरूपणी समावयवता होती है और साइक्लोहेक्सेन में किस प्रकार की संरूपणी समावयवता होती है उसके बारे में डिस्कस करेंगे। Thank you.